Lahak Digital के लिए दिल्ली से मैं सुनील श्रीवास्तव। आज जब से चुनाव परिणामों के रुझान आने शुरू हुए और यह स्पष्ट हो गया कि तीन राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, इन तीन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी को पूर्ण बहुमत मिल चुका है। हालाँकि अभी रुझान है और धीरे-धीरे नतीजे भी आने शुरू हो गए हैं हारने और जीतने के, लेकिन फिलहाल जो रुझान है वो स्थिर है और यह निश्चित रूप से जीत में तब्दील होंगे। लेकिन यहाँ मैं अभी उसकी समीक्षा नहीं करूँगा और यह भी नहीं कहूँगा कि हार जीत किसकी कैसे हुई, उसकी कुछ बात मैं नहीं करूँगा। हाँ, इतना मैं ज़रूर कहूँगा कि जब से मैंने ये परिणाम देखा है तब से मुझे यह लगा कि हाँ, मेरा अनुमान सही था। और छत्तीसगढ़ में थोड़ी सी असमंजस थी। हालाँकि असमंजस इस बात को लेकर के थी कि कांटे की टक्कर है, एक आध दो सीट का इधर उधर हो जाएगा, लेकिन अब तो पूर्ण बहुमत की ओर भाजपा की सरकार आ रही है। लेकिन यहाँ मैं भाजपा, कांग्रेस या इन सब के हार और जीत का जो विवेचना है, जो उसका विश्लेषण है, वो तो बाद में करूँगा, लेकिन फिलहाल दो चीज़ों की बात मैं करना चाहूँगा। एक तो ये कि जो कुछ पत्रकार हैं, जो जिनको मैं पहले दलाल मीडिया कहता था, दलाल पत्रकार कहता था, लेकिन अब दलाल कहना तो ठीक नहीं है, अब उनकी अपनी अपनी चीज़ें हैं। लेकिन कुछ ऐसे पत्रकार हैं जो इन तीनों राज्यों में कांग्रेस की सरकार बनवा रहे थे, वहाँ उन राज्यों में जा जा कर के एक तरीके से प्रचार भी कर रहे थे कांग्रेस का, और उनको बड़ी निराशा लगी कि जहाँ वे घोषणा कर रहे थे, उन्होंने ये कह दिया था कि कांग्रेस तो हार जाएगी, फिर सॉरी कांग्रेस जीत जाएगी और भारी बहुमत से जीतेगी, फिर भारतीय जनता पार्टी का क्या होगा, मोदी का क्या होगा, सेमीफाइनल हार गए, 24 का भविष्यवाणी करने लगे थे और यह भी कहने लगे थे कि अब जो है बीजेपी को यह मानना पड़ेगा कि इंडी गठबंधन जो है उस पर भारी पड़ रहा है। लेकिन यहाँ तो बिल्कुल मामला उल्टा ही हो दिख रहा है।
जहाँ तीनों राज्यों में, तेलंगाना की बात अभी मैं नहीं कर रहा हूँ, वहाँ कांग्रेस की सरकार बहुमत से आ रही है, लेकिन मैं इन तीन राज्यों की बातें करना चाहूँगा और साथ में उन पत्रकारों का भी जिन्होंने ऐसी भविष्यवाणियाँ की थी, लेकिन उन्होंने जो भविष्यवाणी, अगर वो वहाँ गए थे, उन राज्यों में गए थे, उसकी ज़मीनी हकीकत देखी थी, तो शायद उन्होंने हकीकत देखी थी और यह स्पष्ट था कि वो जो बोल रहे हैं वो गलत है, फिर भी उन्होंने एक पक्षीय रिपोर्टिंग की जो उन्हें खुद आ, उन उन पर विश्वसनीयता ख़त्म कर दिया, उनका विश्वास लोगों से हट गया। हो सकता है कि वो अपनी पीठ थपथपा में, लेकिन अब वही पत्रकार जो कांग्रेस का प्रचार कर रहे थे, मैं प्रचार ही कहूँगा, मैं रिपोर्टिंग इसलिए नहीं कहूँगा कि वो जो बातें कर रहे थे लोगों से कि ये क्यों नहीं जीतेंगे, वो क्यों नहीं जीतेंगे, ये खराबी क्या है, वो अच्छाई क्या है, तो इन सब बातों को लेकर के ऐसा ही लग रहा था कि वो किसी विशेष पार्टी की का प्रचार कर रहे हैं। अब वही पत्रकार इस उसमें जुटे हैं कि वो अब यह साबित करने में लगे हैं या यह दिखाने में लगे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की जो जीत है उसमें जो केंद्रीय नेतृत्व है, यानी कि प्रधानमंत्री मोदी का कोई हाथ नहीं है, और वो जो वहाँ के मंत्री रहे हैं, जो चीफ मिनिस्टर रहे हैं या वहाँ के जो नेता रहे हैं, उनके बल पर जीते हैं। और वो इस कोशिश में लगे हैं कि वह जो नेतृत्व है इन तीनों राज्यों का, उनमें फूट कैसे पैदा की जाए। जैसे कि वो कह रहे हैं कि अभी राजस्थान में कोई उनका ये नहीं था, उनका जो कोई ज़मीन नहीं था, वसुंधरा राजे को अलग कर दिया था उन्होंने, वहाँ की स्थिति खराब थी, वसुंधरा राजे ने जिता दिया, क्या केंद्रीय नेतृत्व तो उनका समर्थन करेगा, उनको मुख्यमंत्री बनाएगा, बनाना चाहिए, या फिर वो शिवराज सिंह चौहान के बारे में कह रहे हैं कि केंद्रीय नेतृत्व ने उनका ध्यान नहीं दिया और उस पर वो अपने से वो कुछ योजनाओं को ला करके और उन्होंने जिताया भारतीय जनता पार्टी को, उनकी उपेक्षा की गई, उनका उनको कोई तवज्जो नहीं दी गई पार्टी में, लेकिन वही शिवराज सिंह चौहान ने आज जिता दिया। और वहाँ पर कह रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में कोई साथ नहीं दिया था, नेतृत्व ने जो है वो सारी चीज़ों को हटा दिया था, पहले ध्यान नहीं दिया, फिर जा कर के अंतिम समय में एक महीने में उन्होंने जो है काम किया था, वहाँ जाके मोदी ने रोड शो या जो भी किया था, लेकिन इसका श्रेय तो मोदी को नहीं जाता है। यानी कुल मिलाकर उनके कहने का यह है कि मोदी अपने नेतृत्व में फेल रहे हैं और वहाँ का जो स्थानीय नेतृत्व रहा है वह सफल हुआ है। इसमें कोई दो राय नहीं, सफल तो होता ही, अगर वो काम नहीं करता तो नहीं, लेकिन मोदी मैजिक को भी नहीं नकार सकते हैं, कभी भी नहीं नकार सकते हैं। और वह जो पत्रकार हैं इस बात का जो कोशिश कर रहे हैं, इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी में फूट हो मुख्यमंत्री को लेकर के कि राजस्थान का मुख्यमंत्री कौन होगा, छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री कौन होगा, मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री कौन होगा। तो यह शायद वह अपनी वो झेप मिटाने में लगे हैं कि हमने जो कहा था वो गलत निकला और क्यों बीजेपी जीती। और ये नहीं कह रहे हैं कि हमने जो कहा था वो गलत निकला, वो इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि यह कहें कि बीजेपी क्यों जीती और नरेंद्र मोदी का जो मैजिक है वह मैजिक नहीं है, बल्कि दूसरे कारण से जो कि वहाँ बीजेपी जीती। उनको ये बात समझ में नहीं आ रही है कि बीजेपी अगर जीतती है तो उसमें मोदी मोदी मैजिक तो साथ ही साथ है ही, लेकिन जो बीजेपी की अपनी योजनाएँ हैं, जो उनकी ईमानदारी है, जो उन्होंने लोगों के घर घर जा कर के, गांव में जा कर के उन्होंने काम किया है, छोटे तबकों, ओबीसी, आदिवासी क्षेत्रों में जा कर के जो उन्होंने काम किया, जो उनके हित के लिए काम किया, वो इस हित काम का नतीजा है कि बीजेपी तीनों राज्यों में जीती है। और अगर वो मोदी मैजिक को नहीं स्वीकार करते हैं तो वो उनकी अपनी दिक्कतें हैं, वो अपनी परेशानी है उनकी, उसके लिए तो कहीं कुछ कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन यह बात वह पत्रकार यह बात समझ लें कि जो वो विश्लेषण कर रहे हैं, वह विश्लेषण अगर वहाँ वो गए थे, उनकी ज़मीनी हकीकत में उन्होंने कुछ देखा था, तो बात उसकी करनी चाहिए थी। और यहाँ मैं बात अगर मैं करूँ तो जो वो कर रहे हैं उसको मैं अलग हट के एक बात और मैं कह देता हूँ, या इस पर मैं बात करना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने कहा कि आ, उसके पहले जो नतीजे नहीं आए थे, उसके पहले ये कहा कि अब मोदी के लिए मुश्किल हो जाएगा और राजीव गांधी कहीं उनसे बहुत ऊपर उठ जाएंगे लोगों की निगाहों में।
तो उनको यह बात भी सोचनी होगी कि अब राजीव, राहुल, सॉरी, राहुल गांधी कहाँ हैं। राहुल गांधी अगर इन तीनों स्टेट राज्यों की बात की जाए, चुनावी सभाओं की बात की जाए, तो ये बात साफ हो गई है कि नरेंद्र मोदी नहीं बल्कि राहुल गांधी की प्रतिष्ठा ही नहीं घटी है, बल्कि राहुल गांधी के कारण ही कांग्रेस की यह स्थिति हुई है। यहाँ मैं एक और बात कहना चाहता हूँ कि यह कांग्रेस के अंदरूनी जो उनके झगड़े थे राजस्थान में, मध्य प्रदेश में भी और छत्तीसगढ़ में जो भ्रष्टाचार का बोलबाला था, वह भी कांग्रेस को हराने में बहुत मददगार हुआ है। छत्तीसगढ़ में खनन घोटाला, अभी जो रुपए मिले थे, करोड़ों रुपए मिले थे, उसके पहले दूसरे कोयला घोटाला या दूसरे घोटाले थे, उसकी वजह से सरकार की बदनामी हुई थी और उनको इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ा। राजस्थान में झगड़ा तो था ही, वो झगड़े का ही नतीजा था कि वहाँ पर गहलोत हों या फिर सचिन पायलट हों, इनके बीच का जो, इनके बीच की जो दूरी थी वो कम नहीं हो रही थी। बाद में सोनिया गांधी, राहुल गांधी सारे लोग गए, खड़गे जी गए, तब भी बात नहीं बनी, लेकिन इनके ऊपर ऊपर ये था कि हाँ उनका मामला ठीक हो गया है। मध्य प्रदेश में भी यही हुआ। मध्य प्रदेश में वो कुछ कर नहीं सके। कमलनाथ और दिग्विजय सिंह के बीच की दूरी, जो उनके खटपट थे, उनके आपसी झगड़े थे, मनमुटाव थे, उसका भी नतीजा था। तो कहने का मतलब ये कि जो लोग बीजेपी के मनमुटाव की बात कर रहे हैं तो उन्होंने तो दूर कर दिया। उनका अपना एक कैडर की पार्टी है, उनकी अपनी योजनाएँ हैं, उनका एक सिद्धांत है, लेकिन कांग्रेस ने उन चीज़ों को दूर नहीं किया। और राहुल गांधी को अगर यह कहा जाए कि इन सारे नेताओं ने उनकी उपेक्षा की, उपेक्षा मतलब ये कि उनको अपने आने से रोका, अगर रुक जाते हैं तो ठीक, हालाँकि गए वो, लेकिन दिवाली के बाद गए, एक आध दो चार जो बैठकें की हों प्रियंका गांधी ने किया, लेकिन इन लोगों का कोई भी जो मैजिक है काम नहीं किया। तो यह बात साफ हो गई है कि अब कांग्रेस में गांधी परिवार का जो बोलबाला था या उनका जो दबदबा था, वह कांग्रेस के भीतर खत्म हो गया है या खत्म होने की कगार पर है। और जो लोग कांग्रेस में सोनिया गांधी या प्रियंका गांधी या राहुल की बात कर रहे थे, वो अब करना भी नहीं चाहते हैं। इसलिए नहीं करना चाहते हैं कि उन्होंने देख लिया है कि उनकी वजह से उनको कितना हार का सामना करना पड़ता है पड़ता है या इन तीनों राज्यों में पड़ा है। ठीक है, तेलंगाना में जीत के उसके दूसरे फैक्टर हैं, उन फैक्टरों, उन फैक्टर्स के बाद में हम बात करेंगे, लेकिन फिलहाल कुल मिलाकर यह है कि मोदी का कद ऊंचा हुआ है और राहुल गांधी सहित गांधी परिवार का कद बहुत नीचा हुआ है। और शायद जो इंडी गठबंधन है, इंडी गठबंधन भी इनसे 2024 का जो लोकसभा चुनाव है उसमें दूरी बना ले और कहीं न कहीं कांग्रेस को इसका जो है बहुत बुरा परिणाम झेलना पड़े।